जिंदाबाद, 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 जिंदाबाद। छब्बीस जनवरी को जो कुछ भी दिल्ली में हुआ और उस हिंसा में तकरीबन चार सौ पुलिस वाले घायल हुए, जिसके बाद शहीदी पार्क में आप देखिए दिल्ली पुलिस के परिवार के लोग उन तमाम फोटोग्राफ्स के साथ मौजूद हैं जो वीडियो सोशल मीडिया या सी सी टी वी से मिले थे कि किस तरीके से पुलिस पार्टी पर हमला हुआ था। आप देखिए ये तमाम जो फोटोग्राफ्स है, परिवार के लोग उस फोटोग्राफ्स को लेकर आप देख सकते हैं खड़े हैं कि किस तरीके से पुलिस के जवान जमीन पर पड़े हुए हैं, उनके ऊपर हमले हो रहे हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर तलवार लेकर के किस तरीके से खुद को बचाता, तलवार के सामने डंडे से एक पुलिस वाला खुद को बचाने की कोशिश कर रहा है। जो डंडा है उसके पास उससे भी वो हमले की कोशिश नहीं कर रहा, खुद को बचा रहा है। आप लोग यहाँ पर जुटे हैं क्या सोच के, क्या?
हम इसलिए आए हैं कि एक तो हमारे झंडे का अपमान हुआ है, हमें इस चीज का बहुत ही दुख है। दूसरा, हमारे जवानों पे अत्याचार हुआ है। ये ऐसे किसान नहीं हो सकते, नहीं हो सकते। हम भी किसान हैं, जो दिल्ली पुलिस में हैं वे भी किसान के बेटे हैं, और ऐसे किसानों पर मैं थू करती हूँ और उनकी निंदा करती हूँ।
आप बताइए, आपके परिवार का कौन है पुलिस में?
हमारे हस्बैंड है।
आप बताइए, जब वो ड्यूटी पे निकल, क्या आपको डर लगता है?
हाँ, डर लगता है, डर बहुत है।
लगता है, अब डर लगता है,
अब डर लगता है, पहले नहीं लगता था।
पहले नहीं लगता था, अब लगता है। जब तक घर नहीं आ जाते जब तक टेंशन रहती है।
क्या करते हैं आपने देखिए कैसे गिरे वहाँ से। इतनी हमारे आदमी साठ साठ साल के होना आए हैं, पचपन साल के, पचास साल के, बताओ क्या होगा उनका। हाँ
देखो, पहले भी ये तो पुलिस का पिटने के लिए थोड़ी है, टीचरों के साथ हुआ तब भी पुलिस पिटी, अब भी पुलिस पिटी, वो ड्यूटी भी करे और पिटे भी, क्यों? ये तो अन्याय है ना उनके साथ। सबकी
कर रहा है वो ऐसा नहीं करना चाहिए। हमें भी डर लगता है। मैं अपनी मैं अपनी हस्बैंड को जब ड्यूटी गए थे तो मैं भी डर गई थी थोड़ा, बार बार फोन कर दी कि थोड़ा पीछे रहे, वो कह रहा मैं नहीं पीछे रह सकता हूँ। सही में सर मुझे बहुत गुस्सा आया, आंखों में पानी रहा, बहुत दिनों तक गुस्सा रहा मुझे।
मैं सत्ताधारी पार्टी से पूछना चाहता हूँ कि क्या आप सही समय पर सही निर्णय कब क्यों नहीं लेते हैं? शाहीन बाग में आपने ऐसे ही किया और आज दो महीने से दिल्ली को घेर के बैठे हुए दिल्ली के नागरिकों के मौलिक अधिकार नहीं है। और मैं I P S अफसर से पूछता हूं कि आप अपने पॉलिटिकल आकाओं का मुंह क्यों ताकते हैं? आपको किस बात की I P S की सर्विस है आपकी? और आप पुलिस का आधुनिकीकरण क्यों नहीं करते हो? सन सैंतालीस में भी डंडी हेलमेट टोकरी से हम रॉयट कंट्रोल कर रहे थे और इक्कीसवीं सदी में भी हम रॉयट कंट्रोल डंडा हेलमेट टोकरी से करेंगे क्या?
तो आप देखिए यहाँ पर गुस्सा भी है लोगों को कि क्या जो राइट कंट्रोल है वो डंडा, टोकरी और हेलमेट से किया जाएगा। तमाम आप देखिए यहाँ पर महिलाएं मौजूद हैं जिन्होंने कहा कि उन्हें डर लगता है जब उनके अपने घर वाले बाहर निकलते हैं। आप ये देखिए एक छोटा बच्चा यहाँ किस तरीके से पहुंचा हुआ है, काली पट्टी इसने लगा रखी है, गांधी जी के वेशभूषा में यहाँ ये पहुंचा हुआ है। किसके घर का है ये? आपका बेटा है। इस तरीके से तैयार करके लाई है, इसका मतलब
मतलब ऐसा नहीं है कि शांति हमें नहीं करनी चाहिए, पर शांति ये नहीं है कि सिर्फ पुलिस वाले लोग ही शांति से रहेंगे, अपराधियों के लिए भी ये चीज लागू होनी चाहिए। हर वक्त ऐसा नहीं होगा कि पुलिस वाले लोग शांति से सब कुछ सहे, शांति से लॉ एंड ऑर्डर कायम कराने की कोशिश करें। पुलिस वालों को भी अधिकार होना चाहिए, अगर कोई उनको मार रहा है तो उन पे कम से कम इतना राइट हो कि वो अपना बचाव तो कर सकें। वो पहल ना करें पर कम से कम अपने बचाव के लिए वो हमेशा हथियार उठाने का उन पे राइट होना चाहिए।
उन्होंने लाल किले पर निशान साहिब चढ़ाया।
दे,
मैं उनसे केवल ये प्रश्न पूछना चाहूंगा कि अगर आंख खोलकर देख लेते तो सामने शीशगंज गुरुद्वारा दिख जाता, जहां गुरु तेग बहादुर साहब ने शहीदी दी थी। उन्हें पढ़ाता था उनके ऊपर जुल्म होगा, उनकी गर्दन काट दी जाएगी, फिर भी उन्होंने अपना धर्म नहीं छोड़ा। उसी प्रकार दिल्ली पुलिस पर इतने अत्याचार हुए, उनको पीटा गया, फिर भी उन्होंने अपना कर्तव्य नहीं छोड़ा। तो वास्तव में सिख धर्म उस निहंग सिख ने निभाया या दिल्ली पुलिस अपने धर्म पर डरी रही, उन्होंने असली धर्म निभाया है?
तो आप देखिए
आज ये छोटा बच्चा मेरे से पूछता है कि मम्मी मैंने पढ़ा है कि किसान खेती करते हैं, ये तो मैंने पहली बार देखा है कि किसान लड़ाई करते हैं।
ये पहली बार देखा इसने, बच्चे ने। इनकी माँ का कहना है कि पहली बार। बोलो बेटा।
मैंने सुना है ना है कि, कि किसान खेती करते हैं।
किसान खेती करते। देखिए तमाम जो यहाँ पर महिलाएं पहुंची हुई हैं, इन सबका यही कहना है कि कम से कम इतना अधिकार तो हो कि अपने बचाव के लिए पुलिस खड़ी हो सके।